Hey guys, welcome back to my channel. आज हम आपके साथ शेयर करने वाले हैं ठंडी में खाने वाला मतलब ठंडी में लोग खाते हैं इसको, मक्के के आटे की रोटी और सरसों का साग, जो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगता है। देसी तरीके से बताऊंगी इसको, गांव में और शहर में बहुत ही ज़्यादा खाते हैं ठंडी में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो इधर सरसों का साग ली हूँ, मतलब ये सरसों का साग बस नहीं है, इसमें पालक भी है, सरसों के भी है और इसमें मूली के पत्ते भी हैं, मतलब मिक्स कर ली हूँ तीनों में। उसके बाद इसमें कुकर में हम डाल देंगे, कट कर लिए थे अच्छे साफ़ करके, और इसमें मिर्च डाल दूँगी, अदरक डाल दूँगी और लहसुन डाल दूँगी। इधर लहसुन मैं ज़्यादा यूज करूँगी क्योंकि ठंडी है ना इसलिए। और नमक डाल के और इसमें हम पानी डाल देंगे और इसको हम दो से तीन सीटी लगाएंगे, जिससे हमारा जो साग है वो सॉफ्ट हो जाए। तो उसमें दो से तीन सीटी लगा देंगे। इस तीन सीटी लगा दी थी, अब हम चेक कर लेते हैं। तो ये देखिए साग अच्छे से सॉफ्ट हो गए हैं और ये जो लहसुन वगैरह है ना वो भी अच्छे से सॉफ्ट हो गया है। तो इसको हम पहले तो अब क्या करेंगे, इसमें हम डाल देंगे तीन से चार स्पून डाल देंगे मक्के का आटा और इसको हम ना मथानी जो होती है ना, जिसे हम मक्खन निकालते हैं, बस उसी से हम अच्छे से मैश कर लेंगे। तो ये वाले से देखिए कितने अच्छे से मैश हो गया है, मतलब एकदम बारीक कर देना है, फेंट देना है हमें एकदम चटनी जैसे, क्योंकि साग जो होता है ना वो ऐसे ही करते हैं। अब इधर ना हम अच्छा सा तड़का लगा देंगे, साग का जो टेस्ट बहुत ही अच्छा हो जाएगा। इसमें सरसों का तेल लेंगे हम और तो गर्म हो जाएगा सरसों का तेल, इसमें हम डाल देंगे जीरा, मिर्च डाल देंगे, राई डाल देंगे और इधर हींग डाल देंगे और खूब सारी लहसुन डाल देंगे जिनको मैं बारीक कट कर ली थी, और सूखी तीन मिर्च डाल दूंगी मैं। इसमें मैं घी भी डालूंगी, मैं घी पहले भूल गई थी, फिर मैं बीच में डाल दी थी घी, क्योंकि घी डालने से ही अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं घी भी इधर डालूंगी अभी। और इधर हम प्याज ले लेंगे, एक छोटा साइज का था, जिनको हम बारीक कट करके और डाल देंगे इसमें और इसको अच्छे से हम भुनेंगे। तो प्याज जब हल्का सा कलर चेंज हो जाएगा ना, तो इस ये देखिए मैं इधर घी डाल दी हूँ, ये देसी घी है, घर का बना हुआ है, आप बटर भी ले सकते हो। तो घी और आपको तेल दोनों लेना है, उससे बहुत ही अच्छा सा मतलब तड़का बहुत ही अच्छा हो जाता है। तो ये देखिए प्याज हल्के से कलर चेंज हो गए हैं। तो इधर हम दो टमाटर ले लिए थे, तो टमाटर को भी डाल के और इसमें हम नमक डाल देंगे, जिससे क्या होगा टमाटर हमारे जल्दी से सॉफ्ट हो जाएंगे। तो इसको भी अच्छे से हम मिक्स कर लेते हैं। टमाटर जब तक सॉफ्ट हो जाएंगे तब तक हमें मिक्स करना है इनको। तो ये बहुत ही अच्छा तड़का हम अपने साग में डालेंगे ना, तो उससे टेस्ट बहुत ही अच्छा बढ़ जाएगा। इधर हम कोई मसाले ऐड नहीं करने वाले हैं, बस सिंपल सा ही ये बनता है साग जो होता है। तो हल्दी पाउडर, थोड़ा सा धनिया पाउडर हम डाल दिए हैं बस, और कुछ भी हम इसमें ऐड नहीं किए हैं। और जो साग को हम मैश किए थे, मतलब फेंटे हुए थे ना, वो डाल देंगे इसमें। तो सारा तो नहीं आएगा, तो इसमें मैं दो से तीन कलछी डाल दी हूँ और इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे साग में ही। उसके बाद इसको मिक्स करने के बाद ना जो हमारी कुकर में बचा हुआ साग था ना, तो सारा उसमें ही डाल देंगे और मिक्स कर देंगे अच्छे से।
तो ये सारा हम डाल देते हैं इसमें कुकर में और इसको मिक्स कर देंगे और ढक के थोड़ा सा हम पकने देंगे मतलब उबाल आने देंगे।
थोड़ा मैं ढकी थी बट शायद वो क्लिप में मिस हो गया। ढकने के बाद ये देखिए बहुत ही अच्छे से रेडी हो गई है। अब इधर हम बना लेते हैं मक्के की रोटी। तो इधर मैं मक्के का आटा ले ली थी दो कप, उसमें मैं दो स्पून डाल दूँगी जो नॉर्मल आटा होता है ना गेहूँ का वो, और नमक डाल के इसको थोड़ा मिक्स कर लेंगे। और इधर ना एक सॉफ्ट डो लगाएँगे तो गर्म पानी से ही हमें डाल मतलब लगाना है। मतलब कुनकुना पानी होना चाहिए। कुनकुने पानी से आप ये डो लगाओगे ना तो बहुत ही अच्छे से रोटी बन जाती हैं। तो पहले मैं स्पून से कर ली थी क्योंकि थोड़ा गर्म पानी था इसलिए फिर वापस में ऐसे अच्छे से हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल के एक सॉफ्ट डो लगा लिए थे। तो ऐसे ही लगाना है। जैसे नॉर्मल हम पूड़ी के लिए बनाते हैं ना, बस वैसे ही हमें लगाना है डो। तो ये देखिए हो गया, अब हम आधा आटा लेके और इसमें तीन चार लोई कट कर लेंगे। तो इसको अच्छे से सॉफ्ट करने के बाद ये तीन मैं लोई कट कर ली हूँ। क्योंकि ये रोटी होती है ना जो थोड़ा सा हल्की सी मोटी और मतलब ज़्यादा पतली नहीं कर पाते हैं, ज़्यादा पतली करेंगे ना तो फिर वो टूटने लगती है। वैसे तो मैं वीडियो बना चुकी हूँ और भी, आप ज़रूर देखना मतलब मक्के के आटे की रोटी तो बना चुकी हूँ काफ़ी बार, वीडियो भी डाल चुकी हूँ एक दो बार में। तो क्या करना ना, इधर आपको एक पॉलीथीन लेना है और ऊपर से ऐसे सूखा आटा लगा के उसमें लोई पे और ऐसा ऊपर से पॉलीथीन को रख के और ऐसे हल्के हाथ से हमें बेलना है। क्योंकि मैं इतनी एक्सपर्ट तो नहीं हूँ, बट <laughs> चलो बन जाता है, काम चलाओ मतलब खाने के लिए तो हो ही जाता है। तो ये देखिए ऐसे हम बेल लिए हैं, थोड़ा सा साइड में स्क्रैच आए हुए हैं मतलब कट आए हुए हैं तो उससे ठीक है। तो ये देखिए ऐसे हम बेल लेंगे, दो हम बेल लिए थे, दूसरी भी दिखा देती हूँ आपको मैं। तो ये बहुत ही अच्छे से बेल जाता है ऐसे बेलो तो। अगर डायरेक्ट आप चकले में रखोगे ना तो उसमें थोड़ा चिपक सकता है, या तो फिर ज़्यादा आटा सूखा लगाओगे तब बन जाएगा। तो ये देखिए इसको भी निकाल लेते हैं और इधर तवा भी हमारा गर्म हो गया था। तो मैं क्या कर दी थी, तवे में पहले से ना थोड़ा सा तेल लगा के मैं उसको साफ़ कर ली थी, मतलब जिससे चिपके नहीं हमारा जो रोटी है। तो फिर अच्छे से निकल गया था आराम से। तो ये देखिए ऐसे दोनों साइड से पहले हम सेंक लेंगे रोटी को, फिर उसके बाद हम ऐसे हल्के गैस को हल्का सा धीमा रख के और ऐसे दोनों साइड से अच्छे से सेंकेंगे, जिसे कच्ची नहीं रहे रोटी।
तो ये सेक लिए हैं। अब इधर हमारी प्लेट भी लग गई है, मक्के का रोटी जो है रख लेंगे और साग भी रख लिए थे। इसमें घी डाल देंगे थोड़ा सा और ये मिर्च का अचार है, इसका भी वीडियो मैं अपलोड करने वाली हूँ जल्दी ही। और ये हम घी लगा देते हैं खूब सारा। तो जो रोटी है हमारी और साग है वो रेडी हो गया फ्रेंड्स। तो आप भी ज़रूर ट्राई करना। और वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना। Okay friends, bye, take care.